नमस्कार दोस्तों, welcome करता हूँ एक बार फिर से आप सबों का मेरे इस organic green garden चैनल पर, और आप बने हैं मेरे साथ यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूँ कि आप भी बहुत ही अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे। आज की वीडियो में दोस्तों एक छोटी सी ओवरव्यू होने वाली है, जो कि हमारे टेरेस के ऊपर कितने सारे वेजिटेबल हमने लगाया है और बहुत सारे ऐसे फ्रूट वाले पौधे हैं, कुछ ऐसे सब्जियां जो कि हम घर पर भी ऑर्गेनिक रूप से उगा सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक छोटा सा दृश्य जो कि देखकर आपको भी काफ़ी मज़ा आने वाला है, क्योंकि बहुत ही ऐसी सब्जियां जो कि आप गमले में लगा सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। आ, हमारे चैनल पर डे बाय डे एक एक कंप्लीट वीडियो आपके साथ हम, हम आ, हमने शेयर करा है ताकि आप देख सकें कि किस तरह से सब्जियों को हम आसानी से लगा सकते हैं। तो चलिए अभी देखते हैं कि किस तरह की सब्जी हमारे टेरेस के बाहर लगी हुई है। तो इधर चलिए देख सकते हैं कुछ ग्रो बैग में हमने सब्जियां लगाया है और यह है दोस्तों हरी चना, जो कि बहुत ही बेनिफिशियल होती है हमारे सेहत के लिए। हरी चना दोस्तों आप 15 सितंबर से लेकर नवंबर के लास्ट तक भी आप लगा सकते हैं। इनके पौधे देख सकते हैं कितनी हेल्दी बनी है। इस तरह की ग्रो बैग दोस्तों हमें आसानी से ऑनलाइन बाज़ार पे मिल जाती है या फिर gardening शॉप से ले सकते हैं। इसकी लास्टिंग काफ़ी अच्छी है दोस्तों, लगभग दो से तीन साल तक भी चल सकती है अगर आप इसे सेफ से रखेंगे। जब सब्जियां उग जाती है तब फिर इसे निकाल के आप रख लें, उसके बाद सीजन में आप इसे फिर से लगा सकते हैं। यह है दोस्तों गाजर, जो कि सर्दियों के दिनों में काफ़ी अच्छी मानी जाती है। आ, इसके काफ़ी सारे बीज एक बार हम स्प्रिंकल करते हैं जब लगाते हैं ग्रो बैग में, और उसके बाद इसमें बहुत सारे पौधे को हमें निकाल देंगे ताकि पौधे के बीच की दूरी थोड़ी बनी रहे। तो आप गाजर को अभी लगा सकते हैं, सितंबर से लेकर अक्टूबर नवंबर के लास्ट तक भी लगा सकते हैं। यह है दोस्तों हरी चना, ओ सॉरी हरी मटर, जो कि सर्दियों के दिनों में हरी मटर का सेवन काफ़ी की जाती है दोस्तों। कई सारी सब्जियों के रूप में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। सब्जियां की भी काफ़ी स्वादिष्ट बनती है इससे। और इधर देख सकते हैं यह है टमाटर दोस्तों, जो कि काफ़ी सारे इसकी जो फ्रूटिंग आप देख सकते हैं। ग्रो बैग में दोस्तों अगर आप सही तरीके से सही इन्फॉर्मेशन के ज़रिए अगर आप उगाएंगे तो बहुत सारे इनमें फ्रूटिंग लगती है, आप ये देख सकते हैं। और ये बिल्कुल फ्री में कह सकते हैं दोस्तों, इसमें हमने ज़्यादा खाद या फिर अलग खर्च हमें करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ गोबर खाद, थोड़ी सी बोन मिल और मिट्टी, कुछ पत्तों की खाद से बना तैयार करके हम इसे लगा सकते हैं। साथ ही इस ग्रो बैग आप देख सकते हैं, ये प्लास्टिक की बोरी से बनाई गई ग्रो बैग है दोस्तों, जो हमारे पास घरों में जो चार चावल की जो बोरी होती है या फिर पशु चारे की जो बोरी बचती है, उसी बोरी से हमने इस ग्रो बैग हमने बनाया है। ये लगभग 12 इंच की ग्रो बैग है और देख सकते हैं दस बाई बारह का है और अभी देख सकते हैं टमाटर के पौधे कितने ज़बरदस्त तरीके से बने हैं और फ्रूटिंग तो दोस्तों फिर क्या कहने। तो टमाटर को भी आप विंटर में आ, लगाना चाहते हैं तो आप 15 सितंबर से लेकर अक्टूबर नवंबर के लास्ट तक भी आप लगा सकते हैं। यह है दोस्तों पालक, जो कि सेहत के लिए भी तो दोस्तों बहुत ही अच्छी मानी जाती है अगर ये ऑर्गेनिक रूप से उगाया जाए। तो आप छोटे-छोटे गमले में आप देख सकते हैं चार टब में हमने लगाया है और इसे ज़्यादा गहराई वाले गमले की ज़रूरत भी नहीं है। तीन से चार इंच या फिर पाँच इंच के गमले में ये बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती हैं और देख सकते हैं कितनी ही हरा भरा काफ़ी लश ग्रीन दिख रही है दोस्तों। और स्वादिष्ट तो आ, होती है जब आप ऑर्गेनिक रूप से कोई भी सब्जियाँ को उगाते हैं तो वो स्वादिष्ट भी होती है, सेहत के लिए भी अच्छी मानी जाती है। तो आप एक बार ज़रूर लगा के देखें। अभी ये काफ़ी परफेक्ट समय है पालक उगाने के लिए। आप दिसंबर तक, जनवरी के लास्ट तक भी आप इसे लगा सकते हैं। तो ये देख सकते हैं काफ़ी अच्छे इनकी जो प्रोडक्शन है आ, हुई है। पालक के थोड़े से बीज से हमें काफ़ी सारी सब्जियाँ, पालक की जो साग है, जो भाजी है, वो हमें मिल जाती है। आगे और आप वीडियो देखने वाले हैं, बने रहें इस वीडियो पे। आ, यह वीडियो दोस्तों अगर आपको पसंद आता हो तो एक लाइक ज़रूर करें। साथ ही आप ज़रूर बताएँ कि आप इस वीडियो को किस शहर से देख रहे हैं, ताकि मैं देखना चाहता हूँ कि हमारी वीडियो कहाँ कहाँ तक आ, जाती है और कौन-कौन से लोग देखते हैं। तो आप अपने शहर के नाम आप ज़रूर लिखें। साथ ही वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दें, ताकि इस तरह की वीडियो मैं काफ़ी बनाता रहूँ। एक मोटिवेशन हमें मिलती है, एक हमें एक नई उत्साह मिलती है, तो ज़रूर लाइक कर दिया करें। साथ ही इस वीडियो को अगर आप शेयर करना चाहते हैं दोस्तों के साथ तो ज़रूर शेयर कर दें। और ये देख सकते हैं दोस्तों, ये है पानी सिंघाड़ा, जो कि सर्दियों के दिनों में मिलती है। छठ के पर्व के पर्व में इसकी जो फ्रूट है वो हम चढ़ाते हैं। तो ये फ्रूट दोस्तों आप गमले में आसानी से लगा सकते हैं। नॉर्मली जो सिंघाड़ा जो बाज़ार में मिलती है उसी के बीज से आप लगा सकते हैं। थोड़ी हार्ड वाली जो सिंघाड़ा होती है उसी के बीज को अगर आप लगा देंगे, फरवरी के लास्ट तक इसकी बीज जो है जर्मिनेशन हो जाती है। मतलब एक से डेढ़ महीने में इसकी जर्मिनेशन होती है। यह है दोस्तों हाइब्रिड टमाटर, जो कि आप देख सकते हैं इस प्लास्टिक की टब में हमने लगाया है। और ये हाइब्रिड है दोस्तों, इनके पौधे काफ़ी लंबे होते हैं और एक पौधे में लगभग आठ से दस केजी तक फ्रूट आ जाती है। तो ये 22 लीटर वाली बाल्टी है, इसीलिए ये परफेक्ट इसके लिए स्पेस भी है। तो आप देखेंगे आगे इसकी वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ। अगर आप इस चैनल पर बने रहेंगे तो बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलेगी जो कि gardening से रिलेटेड होगी। आप अपने टेरेस के ऊपर, बालकनी में, आप गमले में बहुत सारे सब्जियों को उगा सकते हैं। ये है दोस्तों पांच गमले में हमने पोटोटा पोटैटो लगाया हुआ है, आलू लगाया है, जो कि आप देख सकते हैं पाँच गमले में लगी है। अभी इसे हमने पानी दिया हुआ है। आलू लगाने के बाद दो से तीन दिन के बाद ही पानी मिट्टी में देनी चाहिए। और अभी देख सकते हैं इसमें हमने वाटरिंग करा है। पोटैटो दोस्तों आप पाँच इंच के गमले में भी लगा सकते हैं, बट इस तरह के गमले होंगे, अगर चौड़ी वाली गमले होती है तो उसमें आप दो से तीन बीज भी आप लगा सकते हैं, तो काफ़ी अच्छी मात्रा में, अच्छी क्वांटिटी में आपको आलू की जो हार्वेस्टिंग है वो मिल जाएगी। तो आलू को आप अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक भी आप लगा सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी समय है, अभी आप लगाना चाहते हैं तो ज़रूर लगा लें। स्ट्रॉबेरी दोस्तों चलिए दिखाता हूँ मैं। इस बार स्ट्रॉबेरी को लगभग पाँच गमले में हमने लगाया है और हाल ही में इसकी एक वीडियो हमने आपके साथ शेयर करा था। स्ट्रॉबेरी के एक मदर प्लांट से आप पंद्रह से बीस पौधे बिल्कुल फ्री में आप घर पर बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं अभी कई सारे पौधे हमारे हमारे पास बने थे, कई सारे पौधे अभी बचे भी हैं। तो अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट करें, अगर आप मेरे नज़दीकी होंगे तो मैं आपको दे सकता हूँ। अभी आप देख सकते हैं एक ग्रो बैग में लगभग चार पाँच पौधे हमने लगाया है। थोड़े बड़े हैं और थोड़ी चौड़ाई है, इसलिए हमने ग्रो बैग में इतना लगाया है। बाकी एक गमले में या एक ग्रो बैग में हमें एक ही पौधे लगाने चाहिए, ताकि क्योंकि ये काफ़ी बुशी होती है और काफ़ी फैलती भी है। और यह है चाइनीज़ कैलिमोनियन नींबू दोस्तों, चाइनीज़ संतरा। छोटे छोटे इनमें फ्रूट लगते हैं, एक सौ प्लांट के रूप में गार्डनर लोग लगाते हैं क्योंकि इनके फ्रूट बहुत सारे लगते हैं, देखने में बहुत ही प्यारे लगते हैं। यह है हाइब्रिड मिर्च के पौधे, जो कि आप देख सकते हैं 24 बाई 24 इंच की ये ग्रो बैग है और एक गमले में, सॉरी, एक ग्रो बैग में लगभग तीन पौधे हमने लगाया है। और इस ग्रो बैग की दोस्तों लास्टिंग जो है वो काफ़ी अच्छी है। लगभग अभी हमारे पास ये दो साल हो चुकी है। तो जब आप इसे इस्तेमाल करते हैं, आप इसे इस्तेमाल करने के बाद इसे रख लें, फिर से सीज़न में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यह है दोस्तों अदरक, जिंजर, देख सकते हैं आठ से दस गमले में हमने लगाया है। और एक गमले में आप एक से दो बीज को लगा देते हैं तो आपको एक से दो बीज में ही लगभग सात से आठ के जी तक हमें अदरक जो है मिलती है। तो पिछले ही बार अदरक की वीडियो हमने आपके साथ शेयर भी करा था, शायद आपने देखे होंगे कि जो थर्माकोल के जो बॉक्स होती है, जो मछली वाली बॉक्स होती है, उसमें हमने ग्रो किया था। तो बहुत सारे अदरक हमें मिली थी। आप अदरक को अभी लगा सकते हैं। अदरक लगाने का ये सही आ, समय तो नहीं है, बट अभी ये मत लगाएँ क्योंकि अदरक जो है अप्रैल मई में लगाई जाती है, तो अभी काफ़ी लेट है। आप नेक्स्ट सीज़न में तैयारी करें। ये है दोस्तों चेरी टमाटर, जो कि नॉर्मल टमाटर से कई गुना ये फ़ायदेमंद मानी जाती है। इसमें काफ़ी फ़ायदेमंद कुछ ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो शरीर के लिए अच्छी मानी जाती है। तो एक गमले में तीन से चार पौधे हमने लगाया है। सभी की अपडेट मैं आपके साथ शेयर भी करूंगा। आप पिछले ही वीडियो में आपने देखे होंगे कि इसके लिए मिट्टी किस तरह से हम तैयार करे थे, आ, मिट्टी को आप किस तरह से प्रिपेयर कर सकते हैं, आ, उसकी भी वीडियो हमने शेयर करा है। अगर आप नहीं देखें तो आप देख सकते हैं।
अभी हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे इसकी लिंक मैं दे दूँगा, आप उससे वहाँ से देख सकते हैं। और ये सारी वीडियो दोस्तों डिटेल से आएगी, कंप्लीट आएगी और जो भी हमारी वीडियो आती है पूरी अपडेट होती है। बीज लगाने से लेकर मिट्टी तैयार करने तक, इवन की खाद खाद को हम किन कौन से स्टेप में देते हैं, पौधे कब तक बढ़ते हैं, फ्रूट हम कब तक हार्वेस्ट कर सकते हैं, एक कंप्लीट वीडियो के साथ एक वीडियो में रिलीज़ करता हूं ताकि आप देख सकें, अच्छे से समझ सकें। तो इस तरह की वीडियो होती है जो कि आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव हो सकती है। तो सभी की वीडियो जल्दी ही शेयर करूंगा। यह है दोस्तों रेड मूली, गोल मूली जो कि हाइब्रिड है। इसकी भी बीज हमें आसानी से gardening शॉप से मिल जाती है, आप इसे लगा सकते हैं। मूली सर्दियों में लगाई जाती है, सितंबर से लेकर जनवरी के लास्ट तक आप लगा लें। आप देख सकते हैं छोटे से गमले में कितने सारे मूली हमें मिल चुकी है। तो बने रहे दोस्तों, ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप अभी ज़रूर कर लें, ताकि बहुत सारी वीडियो अभी हमारे चैनल पर आएगी डे बाय डे, जो कि अपडेट के साथ होगी और आपके लिए बेनिफिशियल हो सकती है। क्योंकि अगर आप gardening करना चाहते हैं, gardening का शौक़ रखते हैं, तो आप इस चैनल से काफ़ी चीज़ सीख सकते हैं। तो चलिए चैनल को फॉलो कर सकते हैं, आ, एक लाइक आप ज़रूर दें, बेल आइकन घंटी को ऑल ऑप्शन पर सेट ज़रूर कर ले, ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं आपको एक नोटिफिकेशन के ज़रिए आप उस वीडियो को देख सकते हैं। चलिए दोस्तों इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। जल्दी ही वीडियो लेके आऊँगा जो कि कुछ अपडेट के साथ होगी और वो कंप्लीट वीडियो होगी, बीज लगाने से लेकर पौधे बनने तक, फ्रूट कब तक हम हार्वेस्ट कर सकते हैं, इस तरह की वीडियो अब आने वाली है। तो मिलते हैं दोस्तों फिर से किसी नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय एंड।